गुड मॉर्निंग एवरीवन आज है 28 सितंबर 2020 और 28 सितंबर से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, उनको डिस्कस करेंगे डिटेल में इस वीडियो में। और प्रत्येक क्वेश्चन के साथ स्टेटिक Gk के इंपॉर्टेंट फैक्ट भी दिए जाएँगे तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे तो कमेंट बॉक्स में उसका आंसर आप ज़रूर बताएँ। अगर इस चैनल पर वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएँ, जिससे कि आप तक Daily Current Affairs का ये वीडियो पहुँच सकें। तो स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. और कल इंस्टाग्राम पर मैंने एक पोस्ट की थी, ये क्वेश्चन पूछा था, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर मोस्टली स्टूडेंट ने इसका आंसर रॉन्ग दिया है, ज़्यादातर ने इसका आंसर 14 सितंबर बताया है और कई ने 8 सितंबर बताया और कुछ लोगों ने 9 9 जनवरी भी बताया है। तो इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन बी 10 जनवरी। तो ये विश्व हिंदी दिवस है, तो ये ध्यान देना है विश्व हिंदी दिवस और 14 सितंबर को होता है राष्ट्रीय हिंदी दिवस, क्योंकि 10 जनवरी उन्नीस को पहला विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था, तो इस वजह से मनाया जाता है 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस। उसके अलावा चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जो हिंदी भाषा है उसको राजभाषा के रूप में, भारत की राजभाषा के रूप में स्वीकार किया था अनुच्छेद 343 के तहत, 343 के तहत 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसलिए 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस यानी नेशनल हिंदी डे। उसके अलावा वर्ल्ड हिंदी डे आता है 10 जनवरी को। तो तीन प्रकार के दिवस होता है, एक होता है विश्व यानी वर्ल्ड, एक होता है इंटरनेशनल यानी अंतर्राष्ट्रीय, और एक होता है राष्ट्रीय यानी नेशनल। तो विश्व दिवस तो ये विश्व के हर देशों में मनाया जाता है। विश्व का मतलब होता है वर्ल्ड के सभी जितने भी कंट्री हैं उनमें। अंतर्राष्ट्रीय का मतलब होता है दो या दो से अधिक देशों में, ये पूरे विश्व में नहीं मनाया जाता है, दो या दो से अधिक देशों में मनाया जाता है कोई भी दिवस, तो वो होता है अंतर्राष्ट्रीय। उसके अलावा राष्ट्रीय होता है जो एक किसी देश में मनाया जाता है, राष्ट्रीय किसी देश में, एक देश के लिए बात करें राष्ट्रीय यानी नेशनल, तो ये ध्यान रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। उसके अलावा इस, इसी तरह से विश्व शिक्षक दिवस ये पाँच अक्टूबर को आता है, और नेशनल टीचर्स डे यानी राष्ट्रीय शिक्षक दिवस पाँच सितंबर को सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्मदिन पर मनाया जाता है। तो ये कंफ्यूजन दूर हो जाना चाहिए, तो आशा करता हूँ कि ये कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। तो ध्यान रखना है, ध्यान देना है कि ये विश्व हिंदी दिवस क्या पूछा है क्वेश्चन, उसको गौर से पढ़ना है, उसके बाद ये आंसर बताएं। तो इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करें, Daily Current Affairs क्विज इस नाम से इंस्टाग्राम पर आईडी है, तो उसको जरूर फॉलो करें और वहाँ अपने कोई भी प्रॉब्लम हो बता सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, हाल ही में किसे आकाश एजुकेशनल सर्विस लिमिटेड ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ये बनाया है क्रिकेटर युवराज सिंह को। ऑप्शन डी करेक्ट है, यही है युवराज सिंह। और इन इसी को अभी आकाश ये एजुकेशन है, मेडिकल, आईआईटी और जे डब्ल्यू इनकी प्रिपरेशन कराता है ये आकाश एजुकेशनल सर्विस लिमिटेड। इसी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया क्रिकेटर युवराज सिंह। और इन्होंने टी ट्वेंटी में जो 2007 का वर्ल्ड कप हुआ था उसमें छह गेंदों पर छह छक्के लगाए थे इंग्लैंड के खिलाफ युवराज सिंह ने, इसलिए बहुत फेमस है युवराज सिंह। तो ये ब्रांड एम्बेसडर बने आकाश एजुकेशनल सर्विस लिमिटेड के। उसके अलावा अभी विराट कोहली ये बने थे अभी ग्रेट लर्निंग के। उसके अलावा अभी सोनू सूद, सोनू सूद बने थे एसर इंडिया। एसर इंडिया ये ताइवान की कंपनी है, लैपटॉप बनाने वाली कंपनी है एसर इंडिया, इसके बने थे सोनू सूद अभिनेता है। उसके अलावा आमिर खान, कल ही बताया अभी ये सी ई ए टी इसके ब्रांड एम्बेसडर बने। ये सी ई ए टी ये एक टायर कंपनी है सी ई ए टी, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने आमिर खान। उसके अलावा पेटीएम पृष्ठ गेम के बने थे Sachin Tendulkar, I I F L यानी इंडियन इन्फो फाइनेंस लिमिटेड और क्रिक किंगडम और स्पोर्ट आई वियर ब्रांड है ओकले, इसके बने रोहित शर्मा, तीनों के रोहित शर्मा। उसके अलावा ई बाइक गो इसके हरभजन सिंह बने, स्पोर्ट अड्डा के बने थे ब्रेटली। तो ये याद रखना है कुछ ब्रांड एम्बेसडर। उसके अलावा मिंत्रा की बनी थी कियारा आडवाणी। उसके अलावा बजाज एलियांज के बने थे आयुष्मान खुराना, अर्बन, अर्बन क्रूज के क्रूजर के बने थे आयुष्मान खुराना। तो ये कुछ क्वेश्चन है ब्रांड एम्बेसडर, ब्रांड एम्बेसडर से रिलेटेड, तो उनको जरूर रिवाइज करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसी तरह इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए जाएंगे, तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दें और शेयर जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2020 में कौन सा देश शीर्ष पे रहा है? तो इसमें शीर्ष की बात करें तो पहला, पहले पे वनवाटू, तो इस कंट्री का नाम भी आपने पहली बार सुना होगा। दूसरे पे टोंगा, और इसमें भारत है 89 पे, और ये कुल एक सौ इक्यासी देशों की रैंकिंग है। इसमें कतर है सबसे लास्ट यानी एक सौ इक्यासीवें स्थान पर, यानी वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2020 यानी ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2020। तो इसमें भारत नवासी पे और पहले पे वनवाटू, सेकंड पे टोंगा और नवासी पे है भारत और कतर है एक सौ इक्यासी पे। तो याद रखना है इस इंडेक्स, तो ये इंडेक्स भी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो पहले पे वनवाटू याद रखना है पहले वाले का और इंडिया की रैंकिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व पर्यटन दिवस कब मनाए गए हैं? तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, कल बताए थे कि कल वाले वीडियो में बताया जाएगा। तो 27 सितंबर को मनाया जाता है वर्ल्ड टूरिज्म डे, तो ये हर साल मनाया जाता है 27 सितंबर को। अब यहाँ भी ध्यान देना है, इसमें ये विश्व पर्यटन दिवस की बोला है, एक राष्ट्रीय पर्यटन दिवस भी होता है तो वो 25 जनवरी को आता है। तो इस तरह कंफ्यूज नहीं होना है, ये विश्व पर्यटन दिवस 27 सितंबर को और राष्ट्रीय पर्यटन दिवस मनाया जाता है 25 जनवरी को। तो ये क्यों मनाया जाता है विश्व पर्यटन दिवस यानी वर्ल्ड टूरिज्म डे? तो पर्यटन के बारे में विश्व में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है ये दिवस, वर्ल्ड टूरिज्म डे। और इस बार की ये थीम वेरी इंपॉर्टेंट है, इनकी दिवस की थीम है इसके टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट। और बात आइए टूरिज्म की, तो इंटरनेशनल टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय मैड्रिड, स्पेन की कैपिटल है मैड्रिड। तो ये विश्व पर्यटन दिवस है 27 सितंबर को। और एक आता है राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 25 जनवरी को, नेशनल टूरिज्म डे। उसके अलावा 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस भी है 25 जनवरी को, ध्यान रखना है national voters day, important day है दो 25 जनवरी को। तो 25 जनवरी को नेशनल टूरिज्म डे और 27 सितंबर को वर्ल्ड टूरिज्म डे। तो ये कंफ्यूजन दूर कर लेना है। जिस तरह से विश्व हिंदी दिवस आता है 10 जनवरी को, उसी तरह से विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को और राष्ट्रीय हिंदी दिवस 14 सितंबर को। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस आता है 12 अगस्त को और राष्ट्रीय युवा दिवस आता है स्वामी विवेकानंद की जयंती पर 12 जनवरी को। विश्व शिक्षक दिवस आता है 5 अक्टूबर को, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस आता है 5 सितंबर को। इसी तरह से 24 जनवरी को आता है राष्ट्रीय बालिका दिवस। उसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस आता है 11 अक्टूबर को। उसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस आता है 24 जनवरी को और राष्ट्रीय शिक्षा दिवस आता है मौलाना अब्दुल कलाम आजाद के जन्मदिन पर 11 नवंबर को, तो भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे। तो इस तरह ये दिवस याद रखना है लिंक करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग यानी national commission sorry national medical commission इसके पहले अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है सुरेश चंद्र वर्मा को। तो ये सुरेश चंद्र वर्मा और इन्हीं को नेशनल मेडिकल कमीशन यानी राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के पहले अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। और जो ये इमेज दिख रही है आपको राइट साइड राइट साइड में, इनका नाम है राकेश कुमार वत्स, आर के वत्स। इनको राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ध्यान रखना है, सुरेश चंद्र वर्मा तो बने इसके पहले अध्यक्ष और ये महासचिव बने हैं इसके राकेश कुमार वत्स राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के यानी नेशनल मेडिकल कमीशन। उसके अलावा ऑप्शन में और भी नाम दिए, ये महासचिव और ये अध्यक्ष। शिवांगी सिंह, ये लड़ाकू राफेल विमान को उड़ाने वाली पहली महिला पायलट बनी है, वाराणसी की है, सत्रह साल की है मात्र। उसके अलावा ये जो राणा सफवी, इसका नाम दिया हुआ है, इनका नाम भी इंपॉर्टेंट है, राणा सफवी। तो इन्हीं को अभी अवार्ड मिला था एक, राणा सफवी को। यामिन हजारिका पुरस्कार मिला था राणा सफवी को, तो ये याद रखना है, यामिन हजारिका पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने पहला कॉन्टैक्टलेस डिजिटल सुविधा सेफ पे ये लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने। तो अभी आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने ये अपनी तरह का पहला कॉन्टैक्टलेस डिजिटल सुविधा सेप पे ये लॉन्च किया है आईडीएफसी फ़र्स्ट बैंक ने। तो इसमें क्या होगा, जो आईडीएफसी फ़र्स्ट बैंक का जो मोबाइल ऐप होता है उसमें डेबिट कार्ड ऑन रहेगा और आपको डेबिट कार्ड अपने पास रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो पॉइंट ऑफ़ सेल मशीन आती है उसके ऊपर अपने स्मार्टफोन को घुमाना है, जिससे कि आप पेमेंट कर सकते हैं। तो दो हज़ार रुपये तक का भुगतान कर सकते हैं और एक दिन में बीस हज़ार तक कर सकते हैं अधिकतम। तो ये आईडीएफसी फ़र्स्ट बैंक ने किया है। तो पहले इसका नाम था आईडीएफसी बैंक। पहले आईडीएफसी बैंक जो कैपिटल फर्स्ट और आईडीएफसी फ़र्स्ट, ये दोनों का मर्जर यानी विलय हुआ है। उसके बाद इसका नाम आईडीएफसी फर्स्ट, आईडीएफसी बैंक से आईडीएफसी और कैपिटल फर्स्ट का फर्स्ट लेकर ये आईडीएफसी कैपिटल बैंक बना दिया गया है दोनों को विलय करके। उसके अलावा इसकी स्थापना 2015 में हुई थी आईडीएफसी फ़र्स्ट बैंक की। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके एमडी एंड सीईओ है वी वैद्यनाथ. नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये अमिताभ बच्चन की फ़ोटो दिखाई दे रही है। तो ये आईडीएफसी फ़र्स्ट बैंक के पहले ब्रांड एम्बेसडर हैं, ध्यान रखना है, इसके पहले ब्रांड एम्बेसडर हैं आईडीएफसी फ़र्स्ट बैंक के अमिताभ बच्चन। तो ये याद रखना है। अब ये इकोनॉमी से रिलेटेड है, वेरी इंपॉर्टेंट है, भी नेगेटिव में भारत की इकोनॉमी। हाल ही में U N C T A D ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो ये अनुमान लगाया है अभी माइनस पाँच पॉइंट नौ प्रतिशत का। U N C T A D यानी United Nation Conference on Trade on and Organisation, तो इसने भी माइनस फाइव पॉइंट नाइन प्रतिशत का अनुमान लगाया है भारत की जीडीपी का। United Nation Conference on Trade Trade and Development, तो इसकी फुल फॉर्म याद रखना है। उसके अलावा माइनस ग्यारह पॉइंट पाँच प्रतिशत का अनुमान लगाया था मूडीज ने, माइनस दस पॉइंट पाँच प्रतिशत का अनुमान लगाया है। किसने लगाया था? ये लगाया था फिच रेटिंग ने। उसके अलावा माइनस दस पॉइंट नौ प्रतिशत का लगाया था एसबीआई ने। उसके अलावा माइनस नौ प्रतिशत का लगाया था एडीबी ने भी लगाया था, एस एंड पी ने भी लगाया था, क्रिसिल ने भी लगाया था, एशियन डेवलपमेंट बैंक, इन्होंने माइनस नौ प्रतिशत का लगाया था। उसके अलावा ओईसीडी यानी Organisation of Economic Cooperation and Development, इसने माइनस दस पॉइंट दो प्रतिशत का लगाया था। उसके अलावा इंडिया रेटिंग ने ग्यारह पॉइंट आठ प्रतिशत का लगाया था, केयर रेटिंग ने भी लगाया था माइनस आठ पॉइंट दो प्रतिशत, तो ये याद रखना है। उसके अलावा नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस, इसने पहली तिमाही का अनुमान लगाया है भारत की जीडीपी का माइनस तेईस पॉइंट नौ प्रतिशत, ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन प्रतिशत नेगेटिव में। तो भारत की जीडीपी अभी बहुत खराब है और ये जीडीपी की फुल फॉर्म है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी सकल घरेलू उत्पाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सिटी फॉरेस्ट आनंद वन का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये क्या है? उत्तराखंड में। तो उत्तराखंड के जो चीफ मिनिस्टर हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, इन्होंने ये सिटी फॉरेस्ट आनंद वन इसका उद्घाटन किया है। तो इसमें क्या होगा, जितने भी जो प्रजातियाँ हैं, अलग अलग प्रजातियाँ हैं, उनके जितने भी अलग अलग प्रजातियाँ हैं उनके जो जीव जंतु हैं और उसके अलावा जो भी प्राकृतिक दृश्य हैं उनको इसमें दर्शाया जाएगा इस आनंद वन में, जिस एक तरह से इसे नेचर एजुकेशन सेंटर के रूप में बनाया जाएगा।
तो ये ध्यान रखना है। उसके अलावा भी एडवेंचर को, एडवेंचर पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए Indian Tibet border police ITBP के साथ समझौता किया था उत्तराखंड गवर्नमेंट ने। तो ये रहा मैप में उत्तराखंड, कैपिटल है देहरादून और अभी इसकी समर कैपिटल बनी थी गैरसैंण। ये कोई जिला नहीं है, ये चमोली ज़िले की तहसील है गैरसैंण, ध्यान रखना है। तो समर कैपिटल है और ये विंटर कैपिटल है देहरादून। चीफ मिनिस्टर है त्रिवेंद्र सिंह रावत और गवर्नर है बेबी रानी मौर्य। उसके अलावा उत्तराखंड से और क्वेश्चन बताते हैं। फूलों की घाटी ये उत्तराखंड में वेरी इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा जिम कार्बेट नेशनल पार्क, ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है, कहाँ पे? उत्तराखंड में, और इसका पुराना नाम भी पूछ लिया जाता है हेली नेशनल पार्क। उसके अलावा Rajaji national park, Gangotri national park, ये कहाँ पे है? उत्तराखंड में, वेरी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, तो याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। हाल ही में ए I F F यानी all India football federation football of the year किसे चुना है? तो ये चुना है संजू, ये महिला फुटबॉलर है संजू, और गुरप्रीत सिंह, तो ये पुरुष फुटबॉलर हैं। तो दोनों को भी A I F F footballer of the year, ये है संजू और ये है गुरप्रीत सिंह, तो इन्हीं को ये अभी all India football federation football of the year के रूप में चुना है। तो ये भारतीय पुरुष के गोलकीपर हैं ये गुरप्रीत सिंह। उसके अलावा संजू है महिला टीम की मिडफील्डर। उसके अलावा इनको पहली बार ये अवार्ड मिला है, इनके अलावा ये पहली बार अवार्ड मिला है गुरप्रीत सिंह को, तो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है। उसके अलावा बात करें ए I F F के बारे में बताते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में हुई थी, हेडक्वार्टर है इसका नई दिल्ली में, इसके अध्यक्ष हैं प्रफुल्ल पटेल। हाल ही में कहां पर भारत की पहली तटरक्षक यानी कोस्ट गार्ड अकेडमी स्थापित की जाएगी, अकादमी स्थापित की जाएगी? तो ये की जाएगी कर्नाटक के मंगलुरु में। तो कर्नाटक के मंगलुरु में भारत की पहली तटरक्षक अकादमी यानी कोस्ट गार्ड अकेडमी स्थापित की जाएगी, तो ये मंगलुरु कर्नाटक में की जाएगी। तो इसमें जितने भी जो देश हैं, जो इंडियन कोस्ट गार्ड, ये परियोजना इंडियन जो कोस्ट गार्ड है यानी भारतीय तटरक्षक, तो इसके जो देश हैं उनके मैत्रीपूर्ण जो देश हैं उनके अधिकारियों को ट्रेनिंग देने में सक्षम बनाएगी ये। तो बात करें कर्नाटक की, तो ये रहा मैप में कर्नाटक, कैपिटल है इसको बेंगलुरु। बेंगलुरु को भारत का सिलिकॉन वैली कहा जाता है। चीफ मिनिस्टर है बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर है वजुभाई वाला। उसके अलावा कर्नाटक का जो तटीय प्रदेश है उसे बोलते हैं कन्नड़ तट। तो चार पूर चार पश्चिमी तट है, काकरापार तट, कोंकण तट, कन्नड़ तट और मालाबार तट, और दो ये है पूर्वी तट, तो इनका नाम है कोरोमंडल तट तमिलनाडु का, और उत्तरी सरकार तट विशाखापट्टनम से लेकर महानदी तक उत्तरी सरकार, तो याद रखना है तट भी। उसके अलावा कर्नाटक, कर्नाटक में Bandipur national park, Anshi national park, Bannerghatta national park, Nagarhole national park, very important है चारों कर्नाटक से। उसके अलावा केगा न्यूक्लियर पावर प्लांट, ये वेरी इंपॉर्टेंट है कर्नाटक से। उसके अलावा केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है कर्नाटक में, इसको अभी स्काई ट्रैक्स अवार्ड मिला था। उसके अलावा कॉपी, कर्नाटक का कुर्ग जिला फेमस है कॉपी के लिए। उसके अलावा कॉपी का अनुसंधान केंद्र भी है कुर्ग जिले में कर्नाटक के। तो सर्वाधिक कॉपी उत्पादित राज्य है भारत का कॉपी, ये कौन सा है? कर्नाटक। उसके अलावा सूरजमुखी यानी सनफ्लावर, उसके अलावा रेशम, उसके अलावा सूरजमुखी, रेशम और कॉपी, इनके उत्पादन में टॉप में है कर्नाटक। उसके अलावा सोने की एकमात्र खदान है कोलार खान, ये कर्नाटक में। तो सोना सबसे ज्यादा उत्पादित होता है कर्नाटक में। और कौन सी खान है? कोलार खान। जैसे पन्ना ये मध्य प्रदेश की हीरे की खान के लिए फेमस है, तो ये याद रखना है, उसी तरह से है ये भी। उसके अलावा अभी 18 जून से मास्क दिवस मनाने की भी घोषणा की थी, कुछ महीने पहले मनाया था मास्क दिवस कर्नाटक गवर्नमेंट ने, तो याद रखना है। उसके अलावा मेघ संदेश ऐप भी लॉन्च किया था। उसके अलावा आर्थिक स्पंदन ऋण वितरण कार्यक्रम भी शुरू किया था, जनसेवक योजना भी। उसके अलावा आफत मित्र ऐप भी लॉन्च किया था, corona watch, corona watch app भी लॉन्च किया था इसने कर्नाटक ने। तो ये याद रखना है कर्नाटक से इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे इंडिया इंटरनेशनल सेंटर, ये कहाँ पे? नई दिल्ली के आजीवन ट्रस्टी के रूप में नियुक्त किया गया है गोपाल कृष्ण गांधी को। तो यही है गोपाल कृष्ण गांधी और इन्हीं को ही India international centre of New Delhi, इसी के आजीवन ट्रस्टी के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ये दिल्ली में इंडिया इंटरनेशनल सेंटर, यही है गोपाल कृष्ण गांधी और ये महात्मा गांधी के पोते हैं गोपाल कृष्ण गांधी। और ये पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल भी रह चुके हैं 2004 से लेकर 2009 तक। अभी पश्चिम बंगाल के गवर्नर हैं जगदीप धनखड़, तो ये याद रखना है। उसके अलावा जो ऑप्शन में दिए हुए हैं प्रदीप कुमार जोशी, वेरी इंपॉर्टेंट है नाम, यूपीएससी यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, इसके अध्यक्ष बने थे प्रदीप कुमार जोशी। अविक सरकार, ये प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, इसके अध्यक्ष बने थे अविक सरकार। उसके अलावा विन्नी महाजन, ये पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव बनी थी विन्नी महाजन, तो ये नाम इंपॉर्टेंट है। तो ये था आज की current affairs का वीडियो। तो आशा करता हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा है। लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर है, हाल ही में मुख्यमंत्री ग्राम्य परिवहन अचोनी योजना किस राज्य सरकार ने लॉन्च की थी? ये लॉन्च की थी असम गवर्नमेंट ने। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में यामीन हजारिका पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपने कल वाला वीडियो यानी लास्ट वीडियो देखा होगा 27 सितंबर का, तो आपको इसका आंसर आपको पता होगा, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, जिससे कि आपका भी रिवाइज हो सके और कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ सके। तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर किसी भी क्वेश्चन से आपको कहीं पर भी कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में बताएं या व्हाट्सअप नंबर के थ्रू अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। तो इस वीडियो से आपको निश्चित ही मदद, मदद मिलेगी। तो वीडियो को रेगुलर डेली मॉर्निंग में जरूर देखें। तो this channel always with you. तो thanks for watching this video, thanks all friends.